लखनऊ की जिला अदालत परिसर में बम से हमला किया गया है। बताया जा रहा है कि बम से यह हमला एक वकील पर किया गया। बम से हमले के बाद भारी संख्या में वहां वकील कोर्ट परिसर में जमा हो गए। साथ ही बड़ी संख्या में वहां पुलिस की तैनाती भी की गई है। बताया जा रहा है कि वकील इस हमले के बाद काफी गुस्से में हैं।
मेरी ये मांग है, मुझे तत्काल सुरक्षा दी जाए और अभियुक्तों की गिरफ्तारी की जाए और इस तरह के जो अराजक तत्व परिसर में उपस्थित हैं वो उनको जिला जज तुरंत तत्काल प्रभाव से बाहर निकाले और इनके खिलाफ जो उचित कार्रवाई माननीय उच्च न्यायालय से बनती है इनके खिलाफ कराई जाए। और इस तरह की गंदगी इस परिसर में जो फैली हुई है, वकीलों के बीच में गुंडे स्टैंड वाले जो फैले हुए हैं, यहाँ से सफाई होनी चाहिए। अब बताइए इस सुरक्षा व्यवस्था कैसी है जिला जज की कि यहाँ पर जो बम लेके और असलहे लेके बाहरी लड़के अंदर आते हैं और मेरे ऊपर हमला कर देते हैं।
तो जिला अदालत परिसर में ये बम से हमला, हालांकि जो जानकारी मिल रही है शुरुआती तौर पर वो ये कि दो गुटों के बीच का ये विवाद था जिसके चलते एक वकील पर हमला किया गया। जिला अदालत में यहां से जिंदा बम भी बरामद हुए हैं। पुलिस के मुताबिक वकीलों के दो गुटों के बीच टकराव का ये पूरा मसला था जिसके बाद ये हमला हुआ है। हालांकि अब पुलिस इस पूरे मामले की जांच पड़ताल में जुट गई है क्योंकि सुरक्षा को लेकर भी बड़ा सवाल खड़ा होता है। अदालत परिसर में बम से हमला, सुरक्षा को लेकर गंभीर सवाल, इस सब के बीच पुलिस इस पूरे मामले की जांच पड़ताल कर रही है।
इस तरह के गुंडे हमारे में इस वकालत में नहीं आने चाहिए, ना रहने चाहिए।
पाकिस्तान की आतंकवाद निरोधी अदालत ने हाफिज सईद को 11 साल की सजा सुनाई है। टेरर फंडिंग और मनी लॉन्ड्रिंग के दो मामलों में हाफिज को सजा का ऐलान किया गया है। लेकिन आपको यह जानकर हैरानी होगी कि इसके बावजूद हाफिज सईद मुतमईन है, इसलिए क्योंकि इमरान खान ने हाफिज को जेल से बाहर निकालने का प्लान भी तैयार कर रखा है।
इमरान खान के चहेते आतंकी को 11 साल की सजा। सईद टेरर फंडिंग का गुनहगार साबित। FATF के डंडे से बचने की कोशिश करते इमरान। मुंबई हमलों का मास्टरमाइंड हाफिज मोहम्मद सईद अब जेल में ही रहेगा। हाफिज सईद की जिंदगी सलाखों के पीछे ही कटेगी, ऐसा दावा कर रहा है पाकिस्तान। वही पाकिस्तान जो अब तक हाफिज सईद को बचाता आ रहा था, वही पाकिस्तान जो हाफिज को कैद में रखने का ढोंग रच रहा था। अब उसने टेरर फंडिंग मामले में हाफिज सईद को दोषी करार देते हुए सजा का ऐलान कर दिया है। आपको बताएंगे इस ऐलान के पीछे छिपी पाकिस्तान की साजिश के बारे में। आपको बताएंगे उस डर के बारे में जिससे बचने के लिए इमरान सरकार और पाकिस्तान की अदालत ने हाफिज को गुनहगार बताया है। लेकिन उससे पहले आपको बता दें कि लाहौर की एंटी टेररिज्म कोर्ट ने हाफिज सईद को टेरर फंडिंग के दो मामलों में दोषी पाया है। लाहौर की ATC ने आतंकी संगठन लश्कर के सरगना हाफिज सईद को 11 साल की सजा सुनाई है।
इसके अलावा हाफिज सईद पर 15,000 पाकिस्तानी रुपए का जुर्माना भी लगाया गया है।
अपडेट करें आपको अहम समात के हवाले से, तो इंसदाद दहशतगर्दी की खुसूसी अदालत में हाफिज सईद के खिलाफ केस की समात हुई है और अदालत ने हाफिज सईद को 5.5 साल कैद की सज़ा सुना दी है। आपको बताएं कि इंसदाद दहशतगर्दी की खुसूसी अदालत के जज अरशद हुसैन भुट्टा की जानिब से ये फैसला सुनाया गया है। अदालत ने हाफिज सईद को 15,000 रुपये जुर्माना भी किया है।
लश्कर और जमातुद्दावा के सरगना हाफिज सईद पर टेरर फंडिंग और मनी लॉन्ड्रिंग से जुड़े 2 दर्जन से ज्यादा मामले 5 अलग अलग शहरों में दर्ज हैं। पाकिस्तान की काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट के मुताबिक जमातुद्दावा आतंकी संगठन लश्कर तैयबा के लिए पैसों का इंतजाम करता था। इसी सिलसिले में लाहौर और गुजरांवाला में 2 मामले दर्ज किए गए, जिस पर सुनवाई पूरी होने के बाद फैसले का इंतजार हो रहा था और अब हाफिज सईद को सजा का ऐलान कर दिया गया है। लेकिन सवाल ये कि क्या हाफिज सईद को वाकई सजा होगी? यह सवाल इसलिए क्योंकि हाफिज सईद लाहौर के एंटी टेररिज्म कोर्ट के फैसले को दूसरी अदालत में चुनौती दे सकता है। बहुत मुमकिन है कि मामला दूसरी अदालत में जाते ही उसे बाइज्जत बरी कर दिया जाए। सरकारी वकील ने अगर पैरवी ठीक ढंग से नहीं की तो हाफिज कैद से आजाद हो जाएगा।
पाकिस्तान जब भी उसके ऊपर एक प्रेशर कम हो जाएगा तो ये किसी न किसी बहाने से, किसी न किसी अपील के माध्यम से इसको रिहा करा सकता है। पाकिस्तान अंतर्राष्ट्रीय दबाव से बचने के लिए, FATF के प्रेशर से बचने के लिए उसने ये कार्रवाई की है और जब FATF का प्रेशर उसके पास कम हो जाएगा तो उसके बाद वो किसी तरह की नई अपील दायर करके, किसी हायर कोर्ट में अपील दायर करके, पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट में जाकर के अपील दायर करके इसको फिर छुड़ाने की कोशिश करेगा।
हाफिज सईद 26 नवंबर 2008 को मुंबई पर हुए आतंकवादी हमले का मास्टरमाइंड है। साल 2012 में अमेरिका ने सईद को वैश्विक आतंकवादी घोषित करते हुए उसके सिर पर 80 करोड़ का इनाम रखा था। इसके बावजूद पाकिस्तान हमेशा से हाफिज सईद को बचाता रहा। लेकिन जैसे ही टेरर फंडिंग और मनी लॉन्ड्रिंग पर नजर रखने वाली वैश्विक संस्था FATF की निगाहें टेढ़ी हुई और उसने पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में डाला, इमरान खान ने हाफिज को ढाल की तरह इस्तेमाल करने की साजिश रची। बहुत जल्द FATF Pakistan को ब्लैकलिस्ट करने पर मंथन कर रहा है। ऐसे में कयास ये लगाए जा रहे हैं कि पाकिस्तान FATF के हंटर से बचने के लिए हाफिज पर कार्रवाई का ढोंग रच रहा है।
Pakistan के ऊपर ज़बरदस्त दबाव है FATF का, ज़बरदस्त दबाव है यूरोपियन यूनियन का, अमेरिका का, कि अगर उन्होंने ये टेररिस्ट मनी लॉन्ड्रिंग के खिलाफ कार्रवाई नहीं की और हाफिज सईद के खिलाफ कार्रवाई नहीं की तो उनके ऊपर शिकंजा और कसा जा सकता। तो ये एक किस्म से पाकिस्तान का दिखावा है। पाकिस्तान की मजबूरी थी कि इस इंटरनेशनल दबाव से बचने के लिए हाफिज सईद को पनिश किया जाए। वास्तव में जब ये प्लेनरी मीटिंग हो जाएगी ख़त्म, तो यकीनन पाकिस्तान जो है उसको VIP treatment देगा।
कुछ दिनों पहले अमेरिका ने भी पाकिस्तान से हाफिज पर कार्रवाई की मांग की थी। भारत हमेशा से उसके खिलाफ ठोस एक्शन की मांग करता रहा है। ऊपर से FATF का दबाव, इमरान चारों तरफ से फंस चुके थे। आतंकवाद को पालने पोसने वाला पाकिस्तान बेनकाब हो चुका था। ऐसे में इमरान ने हाफिज को सजा सुनाकर दुनिया भर के देशों की आंखों में धूल झोंकने की एक और कोशिश की है, लेकिन उसकी ये कोशिश कभी कामयाब नहीं होगी। पाकिस्तान को अगर सबके साथ मिलकर रहना है तो आतंकवाद पर लगाम लगानी ही होगी।
रोटी के खेल में इमरान ने आतंकी हाफिज सईद को भले ही जेल भेज दिया हो, लेकिन हाफिज को 11 साल की सजा देने के बावजूद भी इमरान आर्थिक मोर्चे पर पिछड़ चुके पाकिस्तान की हालत नहीं सुधार सकते। दरअसल अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने एक रिपोर्ट जारी की है जिसके मुताबिक इस साल जनवरी में पाकिस्तान में महंगाई दर 14% से भी ऊपर पहुंच चुकी है।
सारे मुल्कों से आवाम से भी खींच रहा है।
हाँ जी।
बढ़ती हुई महंगाई का सिलसिला थमने का नाम ही नहीं ले रहा। आटा, चीनी, घी, दालें, सब्जियां जो कि हर घर की ज़रूरत है, वो हर रोज़ उनकी रेट में इजाफा हो रहा है।
सब्जियां छोड़ी है, दाल की तरफ आए हैं, दालें महंगी हो गई हैं। तो बिजली है वो कितनी कम जलाएं, वो महंगी हो गई है।
वो भाई वाली बात पहले 6,000 बिल था, अब 26,000 है।
पाकिस्तान में फूटा सबसे खतरनाक महंगाई बम।
महंगाई बढ़ती जा रही है और ऑब्वियसली लोग जो है ना बड़े परेशान हैं।
पाकिस्तान में महंगाई जी बहुत ज़्यादा है। पाकिस्तान में तो बड़ी बुरी हालत हुई हुई है।
महंगाई से जनता का त्राहिमाम, इमरान हुए परेशान।
एक इमरान जैसा चौथा आदमी ये कैसा बर्दाश्त करे?
बर्बाद अर्थव्यवस्था पर पाकिस्तान की संसद में संग्राम। बस कुछ दिन और पाकिस्तान बर्बाद, बस कुछ दिन और इमरान का खेल खत्म। बतौर मुल्क पाकिस्तान आखिरी सांसें ले रहा है। आर्थिक मोर्चे पर पाकिस्तान की हालत बेहद गंभीर है। 2020 में महंगाई सारे रिकॉर्ड तोड़ती चली जा रही है। जनता के पास खर्च करने को पैसे नहीं और इमरान सरकार के पास जनता की क्रय शक्ति बढ़ाने की कुव्वत नहीं। नतीजा ये कि पाकिस्तान की अर्थव्यवस्था वेंटिलेटर पर है और इमरान खान नो बॉल पर नो बॉल फेंके चले जा रहे हैं।
आटे, चीनी से लेकर लहसुन और प्याज के दामों में आग लगी है। टमाटर पहले से ही लाल है और पाकिस्तान की गरीब जनता का जीना मुहाल है।
ਜਿੱਥੇ 5 ਕਿਲੋ ਆਟਾ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਤਾਂ ਹੁਣ 2 ਕਿਲੋ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਜਿੱਥੇ ਘਰ ਕਿਲੋ ਚੀਨੀ ਜਾਂਦੀ ਸੀ, ਹੁਣ ਪਾ ਚੀਨੀ ਜਾਂਦੀ ਏ। ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਕੋਈ 10 ਵੀ ਦੇ ਦਈਦੇ ਸੀ ਖਰਚਣ ਦੇ, ਹੁਣ ਉਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਿੱਤੇ ਜਾਂਦੇ, ਉਹ ਰੋਂਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਵਕਤ ਬੜੀ ਮੁਸ਼ਕਲ ਪਾਸ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਬੰਦਾ ਬਹੁਤ ਗਲਤ ਹੈਗਾ।
बहुत महंगाई है, इसने बड़ा जुल्म किया है, ना कोई इसे पता है क्या करना है, किस तरह करना है। इंसान नाम की कोई चीज़ नहीं, झूठ बोले जाता है।
पाकिस्तान में महंगाई की इंतहा हो गई है। गरीब तो पहले से दाने दाने को मोहताज था, अब अमीर भी इमरान को कोस रहा है। हर आम और खास उस दिन को याद कर मन महसूस रहा है जिस दिन उसने नए पाकिस्तान का सपना देखा और उस सपने को पूरा करने के लिए इमरान को वजीर आजम के तख्त पर बिठाया। इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड यानी IMF के आंकड़े तो और ज्यादा डरावने हैं, जिसके मुताबिक पाकिस्तान की GDP इस साल 2.4% रहने की संभावना है, जबकि महंगाई दर बढ़कर 11 से 12% तक जा सकती है। जनवरी 2020 में महंगाई दर तो 14.6% तक पहुंच गई, जिसने पिछले 12 साल का रिकॉर्ड तोड़ दिया। बेरोजगारी और महंगाई से जूझती पाकिस्तान की आवाम को मुसीबत से निकालने के लिए इमरान खान पूरा जोर तो लगा रहे हैं, लेकिन अर्थव्यवस्था को संभालने के लिए फेंकी गई उनकी हर बॉल वाइड चली जा रही है। खाने पीने की चीजों की किल्लत के साथ साथ उनके दाम बेतहाशा बढ़ रहे हैं। चीनी 85 रुपए प्रति किलो, आटा 70 रुपए प्रति किलो, टमाटर 100 रुपए प्रति किलो, डीजल 127 रुपए प्रति लीटर, पेट्रोल 116 रुपए प्रति लीटर। हजारों की तादाद में लोग इमरान सरकार के खिलाफ सड़कों पर आ गए हैं। महंगाई से बेहाल अवाम इमरान सरकार से आजादी मांग रही है, लेकिन इमरान खान कर्ज लेकर मुल्क की अर्थव्यवस्था सुधारने की कोशिश कर रहे हैं। इमरान खान ने 1000 करोड़ का विशेष पैकेज देने का ऐलान किया है। यही नहीं, जनता तक सस्ता सामान पहुंचाने के लिए यूटिलिटी स्टोर को हर हफ्ते 100 करोड़ रुपए देने की घोषणा भी की गई है, जो 5 हफ्तों तक जारी रहेगी। लेकिन जिस आर्थिक मदद और यूटिलिटी स्टोर की बात इमरान खान कर रहे हैं, उसकी हकीकत क्या है, सुनिए पाकिस्तान की जनता की जुबानी।
देखें जितनी महंगाई हो गई है, अब गरीब बंदा क्या करेगा? हर बंदा अपने एक टाइम का करेगा, दो टाइम का करेगा, मैक्सिमम 10-15 हज़ार 20 हज़ार से सैलरी ज़्यादा नहीं है, इससे ज़्यादा बंदे की इनकम है ही नहीं है, तो वो कैसे अपना अखराजात पूरे।
स्टोर है अब यूनिवर्सिटी के पास, यहाँ से मैं 2 रुपये सस्ती चीज़ लेने के लिए 20 रुपये किराया लगाऊंगा।
मैं तो नहीं जाऊंगा ना वहाँ।
ऐसे में 15 रुपए की एक रोटी के लिए जूझती पाकिस्तान की आवाम को अब शायद अपनी जेब और ढीली करनी पड़े, जो पहले से ही खाली हो चुकी है। यही नहीं, इमरान सरकार को एक ऐसी चेतावनी भी मिली है जिससे महंगाई बम के साइड इफेक्ट और ज्यादा भयानक हो सकते हैं।
पाकिस्तान की अर्थव्यवस्था अब तक के सबसे बुरे दौर से गुजर रही है। कयास ये लगाए जा रहे हैं कि पाकिस्तान पूरी तरह तबाह हो जाएगा, इसलिए क्योंकि अब अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष जैसी संस्थाएं उसे मदद करने में हिचक रही हैं, जबकि टिड्डी दल के आक्रमण ने पाकिस्तान में खाद्य संकट पैदा करने में कोई कमी नहीं छोड़ी।
आईएमएफ से पाकिस्तान को नहीं मिलेगा कर्ज। पाकिस्तान में टिड्डी दल करेगा फसल बर्बाद। पाकिस्तान के लिए खतरे की घंटी बज चुकी है। अर्थव्यवस्था टाइटैनिक की तरह डूब रही है। अवाम का आक्रोश चरम पर है। महंगाई और बेरोजगारी से निपटने के सारे उपाय नाकाम साबित हो रहे हैं। ऊपर से अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी आईएमएफ ने भी अपना शिकंजा कसना शुरू कर दिया है। वही आईएमएफ जिसने पाकिस्तान को कर्ज देकर मुसीबत से निकालने की कोशिश की थी, वही आईएमएफ जिसने पाकिस्तान को और कर्ज देने की तैयारी की थी, मगर मुल्क के सूरत हाल देखकर अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष भी बैकफुट पर आ गया है। आईएमएफ की एक टीम 11 दिन के पाकिस्तान दौरे पर है। ये टीम बेल आउट पैकेज के तहत पाकिस्तान के प्रदर्शन की समीक्षा कर रही है। पिछले साल जुलाई में आईएमएफ ने पाकिस्तान को कड़ी शर्तों पर 600 करोड़ का कर्ज दिया था, जबकि उसे मार्च 2020 तक आईएमएफ से 3200 करोड़ रुपए मिलने की उम्मीद है। लेकिन चालू वित्त वर्ष में पाकिस्तान को 200 करोड़ रुपए राजस्व कम आया है। ऐसे में बहुत मुमकिन है कि आईएमएफ पाकिस्तान को कर्ज की अगली किश्त ना दे।
आपने कोशिश ये की है कि पहले साल में हर चीज कर दें। बाबा ये 3 साल का प्रोग्राम है, आप सोच समझ के मूव करते, सिस्टमेटिकली सीक्वेंसिंग करते, तो अल्लाह के फजल से आप स्टेबलाइज भी होने जा रहे थे। अल्लाह के फजल से कम से कम एक अचीवमेंट तो हुकूमत की है कि ट्रेड का खसारा कम हुआ है, मगर वो इसलिए हुआ कि आपने इतने सख्त इकदाम ले लिए कि इकॉनमी बैठ गई और इंपोर्ट की डिमांड खत्म हो गई।
इसमें दो राय नहीं कि अगर अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का डंडा चला तो पाकिस्तान की हालत बद से बदतर हो जाएगी। उसे और कर्ज नहीं मिला तो वो दिवालिया हो जाएगा, उद्योग धंधे बंद हो जाएंगे, कारखानों पर ताला लग जाएगा, आयात निर्यात ठप हो जाएगा और महंगाई की मारी पाकिस्तान की जनता बेचारी रोटी की जंग लड़ती नजर आएगी। लेकिन इमरान खान के लिए सिर्फ यही मुसीबत का सबब नहीं, बल्कि एक और वजह भी है जिससे इमरान परेशान हैं, और वो वजह है टिड्डी अटैक। बलूचिस्तान और सिंध के बाद टिड्डी दल ने पाकिस्तान के पंजाब प्रांत के खेतों पर हमला कर दिया है। टिड्डियों के हमले से किसान परेशान हैं।
लाखों एकड़ पर खड़ी फसल तबाह होने के कगार पर है। कमाद और मक्के की फसल पर खतरा मंडरा रहा है।
अभी अगर ये इसको क्रॉस करती है और हमारे एरिया में आ जाती है तो इसका मतलब ये है कि हम 3 से 4 साल फाइनेंशियली पीछे चले जाएंगे।
हालांकि पाकिस्तान की सरकार ने टिड्डियों के हमले से बचने के लिए नेशनल एक्शन प्लान भी बनाया है। सरकार और प्रशासन टिड्डी अटैक से बचने के लिए हर जरूरी इंतजाम करने के दावे कर रही है, लेकिन जमीनी हकीकत यह है कि टिड्डी दल के हमले से पाकिस्तान में खाद्य संकट पैदा हो सकता है।
इसके लिए जहाज़ लिए जा रहे हैं, गाड़ियों का अरेंजमेंट हो रहा है सर्वेलेंस के लिए और इसकी ट्रीटमेंट के लिए, और उम्मीद करते हैं और अल्लाह ताला की बरकत शामिल हाल हुई तो हम जल्द इसके ऊपर काबू कर लेंगे।
भारत पाकिस्तान बॉर्डर पर करीब 350 किलोमीटर का इलाका ऐसा है जो टिड्डियों की जद में है। इसे लेकर संयुक्त राष्ट्र ने भी चेतावनी जारी की है, लेकिन 20 साल में पहली बार ऐसा हो रहा है कि पाकिस्तान की हुकूमत टिड्डी दल के हमले से बचने की कोशिशों में नाकाम हो रही है। और यही हाल रहा तो बहुत मुमकिन है कि पहले से खाने पीने की चीजों की किल्लत से जूझ रही पाकिस्तान की आवाम भुखमरी की शिकार हो जाए।
आप ये जानकर दंग रह जाएंगे कि इस वक्त बर्फ से ढके रहने वाले अंटार्कटिका का तापमान दिल्ली के तापमान से ज्यादा हो गया है और इसका क्या असर होगा, इससे क्या परेशानी होगी, जानने के लिए ये रिपोर्ट देखिए।
पिघल रहा है धरती पर बर्फ का सबसे बड़ा जमावड़ा। अंटार्कटिका में टूटा गर्मी का रिकॉर्ड। पारा पहली बार पहुंचा 19 डिग्री सेल्सियस। अंटार्कटिका यानी धरती का वो बर्फीला हिस्सा जहां 12 महीने बर्फ रहता है। धरती का वो हिस्सा जिसकी सतह कई सौ सालों से हजारों फीट ऊंची बर्फ के नीचे दफन है। अब वो इलाका दुनिया के लिए एक बड़ा खतरा बनकर उभर रहा है। एक ऐसा खतरा जिसकी खबर लगते ही दुनिया के बड़े बड़े वैज्ञानिक और शोधकर्ता भी सकते में आ गए हैं। वो खबर यह है कि बर्फीली चट्टानों में कैद अंटार्कटिका अब घड़ी की रफ्तार से पिघलता जा रहा है। इस बात की तस्दीक अंटार्कटिका का तापमान कर रहा है। अंटार्कटिका की हालत यह हो गई है कि वहां दिल्ली से भी ज्यादा गर्मी दर्ज की गई है। यह खबर जितनी हैरान करने वाली है उतनी ही डराने वाली भी। दरअसल इस बात का खुलासा एक अर्जेंटीना की रिसर्च संस्था एस्पेरेंजा ने अपनी रिपोर्ट में किया है, जिसके मुताबिक अंटार्कटिका का तापमान 19 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया है। आंकड़ों के मुताबिक सबसे ज्यादा गर्म उत्तरी अंटार्कटिका है। पोलर रीजन का तापमान 18.3 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। इससे पहले मार्च 2015 में पोलर रीजन पर 17.5 डिग्री सेल्सियस तापमान दर्ज किया गया था।
उस वक्त गर्मी ने साल 1971 का रिकॉर्ड तोड़ दिया था। दुनिया के तमाम जानकारों ने इन दिनों अंटार्कटिका में बहुत तेजी से बदलाव देखे हैं, जो भविष्य में दुनिया के लिए बेहद खतरनाक साबित होंगे। ग्रीन पीस नाम की संस्था ने भी अंटार्कटिका को लेकर कई चौंकाने वाले खुलासे किए हैं। ग्रीन पीस की शोधकर्ता फ्रीडा बेंगस्टन ने यह बयान जारी किया है।
हम पिछले एक महीने से एंटार्क्टिक में हैं और नाटकीय बदलाव को देख रहे हैं। पिछले महीने हमने पेंगुइन कॉलोनियों में खासी कमी देखी। इसकी वजह एंटार्क्टिका के मौसम में बदलाव होना है।
दूसरी तरफ अंटार्कटिका में तेजी से पिघल रहे ग्लेशियर ने दुनिया को चिंता में और ज्यादा डाल दिया है। पश्चिमी अंटार्कटिका में हाल ही में एक बड़ा ग्लेशियर टूटकर गिर चुका है। पश्चिमी अंटार्कटिका का पाइन ग्लेशियर पिघलकर टूट गया। पाइन आइलैंड ग्लेशियर का आकार 120 स्क्वायर मीटर था, लेकिन चिंता की बात यह है कि यह ग्लेशियर अंटार्कटिका के थ्वेट्स ग्लेशियर के बिल्कुल नजदीक था। कहा जाता है कि थ्वेट्स ग्लेशियर अगर टूटा तो दुनिया में तबाही आ जाएगी। थ्वेट्स ग्लेशियर को डुमसे ग्लेशियर भी कहा जाता है। वैज्ञानिकों के मुताबिक थ्वेट्स ग्लेशियर का आकार इतना बड़ा है कि इसके पिघलने से एक पल में बहुत बड़ी तबाही आ सकती है। WMO यानी विश्व मौसम संगठन ने ग्लेशियर टूटने और तापमान बढ़ने के पीछे वजह बताई है ग्लोबल वार्मिंग को। WMO ने यह भी कहा है कि इस बार का तापमान गर्मियों के दिनों से भी ज्यादा है। WMO की रिपोर्ट के मुताबिक अंटार्कटिका के तापमान में बीते 50 साल के दौरान 3 डिग्री सेल्सियस की बढ़ोतरी देखी गई है, जिसकी वजह से यहां के 87% ग्लेशियर धीरे धीरे सिकुड़ते जा रहे हैं। ऐसा पिछले 12 साल में तेजी से हुआ है। यह सब कुछ जलवायु परिवर्तन की वजह से हो रहा है। बर्फ के पिघलने से सदी के अंत तक समुद्रों का जलस्तर करीब 10 फीट तक बढ़ सकता है, जिससे दुनिया भर में समंदर किनारे बसे शहर पूरी तरह डूब जाएंगे। इससे पहले भी साल 2017 में अंटार्कटिका में लार्सन सी नाम के एक बड़े ग्लेशियर के टूटने की खबर वैज्ञानिकों को मिली थी। लार्सन सी अंटार्कटिका के 4 सबसे बड़े ग्लेशियर में से एक है। तब ये दरार अंटार्कटिका की बर्फ के बीच एक बड़े से इलाके में देखी गई थी। उस वक्त वैज्ञानिकों ने चेतावनी दी थी कि आने वाले समय में ये दरार और बढ़ेगी। बर्फ पिघलने के लिए जितना जिम्मेदार बढ़ता तापमान है, उतना ही जिम्मेदार धरती पर बढ़ रहा दबाव भी। लगातार बढ़ते दबाव की वजह से धरती के अंदर होने वाली हलचल में काफी बदलाव आया है। धरती पर बढ़ते दबाव से समुद्र की सतह गर्म हो रही है, इसलिए पिछले 2 दशकों में मौसम में काफी तेजी से बदलाव देखे गए हैं। समुद्र की सतह गर्म हो रही है और इसके संपर्क में आने से ग्लेशियर में दरार पड़ रही है। दरार पड़ने के बाद ग्लेशियर अंदर से धीरे धीरे खोखले हो रहे हैं। पिछले 100 साल में दुनिया भर में 2 लाख ग्लेशियर में से अब तक करीब 2/3 ग्लेशियर पिघल चुके हैं, जिनका अब नामो निशान तक नहीं बचा।
यानी साफ है कि जो प्रलय हम फिल्मों और तस्वीरों में काल्पनिक तौर पर देखते हुए आए हैं, वो आने वाले समय में दुनिया के लिए विनाशकारी हकीकत बनकर सामने आ सकते हैं।
पश्चिमी एशिया में एक नई जंग का साया मंडराने लगा है। सोमवार को सीरियाई टैंकों ने तुर्की की सैनिक टुकड़ी को निशाना बनाया, जिसमें 5 तुर्की सैनिक मारे गए। तो मंगलवार को तुर्की समर्थित विद्रोही लड़ाकों ने सीरिया की वायुसेना के एक हेलीकॉप्टर को मार गिराया।
तुर्की और सीरिया में खिंची तलवार, आर पार की लड़ाई के लिए दोनों तैयार। तुर्की अपने 5 सैनिकों की मौत पर भड़का, सीरियाई हेलीकॉप्टर को निशाना बना लिया बदला। इस एक वीडियो को देखने के बाद आपको समझ आ जाएगा कि आखिर क्यों पश्चिमी एशिया में एक और जंग की जमीन तैयार हो रही है। आपकी टीवी स्क्रीन पर इस वक्त धुएं और आग के शोलों से घिरे एक हेलीकॉप्टर को बचाने के लिए इसका पायलट जद्दोजहद कर रहा है, लेकिन कुछ ही सेकंड बाद हेलीकॉप्टर का बैलेंस बिगड़ता है और वो नीचे की ओर गिरना शुरू हो जाता है। लेकिन फिर पायलट उसे बचाने की कोशिश करता है, लेकिन ये कोशिश बस थोड़े ही सेकंड की थी। हेलीकॉप्टर आग का गोला बन चुका था और धुएं को पीछे छोड़ता लगातार नीचे की ओर गिर रहा था। इसी दौरान हेलीकॉप्टर से पायलट भी कूद जाता है। आपको बता दें कि ये Mi-17 helicopter सीरियाई वायुसेना का था, जिसे सीरिया के इदलिब में सीरियाई सेना से जंग लड़ रहे विद्रोही लड़ाकों ने निशाना बनाया था। खबरों के मुताबिक विद्रोहियों ने इस हेलीकॉप्टर को सीरियाई सेना की बमबारी में मारे गए तुर्की के 5 सैनिकों की मौत का बदला लेने के लिए निशाना बनाया था। अलेपो इंटरनेशनल एयरपोर्ट के नजदीक अल नैराब एयरबेस से कुछ दूरी पर राख हो चुके Mi-17 का मलबा गठबंधन सेना को मिल चुका है। तुर्की न्यूज एजेंसी एनाडोलू के मुताबिक इस क्रैश में पायलट और क्रू मेंबर मारे गए। वहीं दूसरे अंतर्राष्ट्रीय मीडिया रिपोर्ट्स में सिर्फ 2 लोगों की मौत की बात कही जा रही है। हालांकि हेलीकॉप्टर के मलबे के साथ 2 लोगों की जली हुई लाशें भी बरामद की गई। इस घटना के बाद से ही सीरिया के आसमान में सिर्फ काला धुआं ही नजर आ रहा है, जंग का काला धुआं।
Şubat ayı sonuna kadar rejimi Soçi muhtırası sınırları dışına, yani gözlem
तुर्की के राष्ट्रपति रजब तैयब Erdogan ने Syria की बशर अल Asad सरकार को Idlib में बने तुर्की के निगरानी चौकियों से पीछे रहने की चेतावनी देते हुए कहा कि अगर सीरियाई सेना पीछे नहीं हटी तो तुर्की की सेना उन्हें रोकने की गरज से सीरिया में कहीं भी उन पर हमला।
Şubat ayı sonuna kadar rejimi Soçi muhtırası sınırları dışına, yani gözlem noktalarımızın gerisine çıkartmakta kararlıyız. Bunun için karada ve havada her ne gerekiyorsa çekinmeden, tereddüt etmeden, hiçbir oyalamaya meydan vermeden bunu yapacağız.
इतना ही नहीं, राष्ट्रपति Erdogan ने रूस को भी चेताते हुए कहा कि तुर्की को उम्मीद है कि रूस Ankara की संवेदनशीलता को समझेगा।
Soçi muhtırası sınırları dışına, yani gözlem noktalarımızın gerisine çıkartmakta kararlıyız.
दरअसल सीरियाई सेना के अभियान में तुर्की सैनिकों की मौत के बाद मॉस्को और अंकारा के बीच भी तनाव बढ़ गया है और इसकी वजह से रूस और तुर्की के रिश्तों में दरार पड़ने लगी है और ये दरार लगातार गहरी होती जा रही है। हालांकि पिछले कुछ सालों के दौरान तुर्की और रूस काफी करीब आ गए थे, लेकिन अब माहौल बदल चुका है। पिछले साल तुर्की और रूस के बीच हुई सहमति के बाद तुर्की की सेना ने इदलिब के आसपास 12 चेक पोस्ट बनाए थे, जिनमें से कुछ सीरियाई सेना की बमबारी के चपेट में आ गए थे। बता दें कि हाल ही में असद सरकार की गठबंधन सेना के हमले में उत्तर पश्चिमी इदलिब में 7 तुर्की सैनिकों और एक नागरिक की मौत हो गई थी। तुर्की ने जवाबी कार्रवाई की और सीरिया के कई ठिकानों पर हमला किया था। मतलब अब सीरिया और तुर्की की आमने सामने की जंग ने रूस और तुर्की के संबंध भी खराब करने शुरू कर दिए हैं, लेकिन इन सब के बीच जंग जारी है और जारी रहेगी, यानी इंसानियत मर रही है और मरती रहेगी।